इजरायल ने ईरान पर जवाबी कार्रवाई कर जंग का ऐसा बिगुल बजाया है जिससे Middile East में बड़े युद्ध की आहट सुनी जा सकती है. इसकी चपेट में कई बड़े देश भी आ सकते हैं. ताजा हमलों से इजरायल ईरान के बीच की तनातनी अपने चरम पर पहुंच गई है. इजरायल ने दावा किया कि उसके सौ लड़ाकू विमान ईरान के आसमान में घुसे और फिर ताबड़तोड़ बमबारी की. इस हमले में कई लोगों की मौत हो गई जबकि कई घायल हो गए. इजरायल ने राजधानी तेहरान समेत चार ईरानी शहरों में भीषण हमलों को अंजाम दिया गया. इस दौरान इजरायल ने दावा किया कि उसके सैनिकों ने ईरान के कई सैन्य ठिकानों को तबाह करने में भी कामयाबी मिली. दावा है कि इजरायल ने ईरान समर्थित प्रॉक्सी गुटों को होने वाली हथियारों की सप्लाई चैन भी तोड़ डाली. इससे तिलमिलाए ईरान ने इजरायली हमलों को नाकाम बताया है, साथ ही इजरायली दावों को झूठा करार दिया है. इस हमले के बाद ईरान ने भी तेवर तीखे कर लिए हैं. ईरान के सुप्रीम लीडर ने इजरायली हमलों पर कड़ी प्रतिक्रिया दी है. Ali Khamenei ने कहा कि ईरान को लेकर इजरायल अभी भी गलत अनुमान लगा रहा है. इजरायल ईरान को नहीं जानता है. इजरायल अभी भी ईरानी लोगों की ताकत और उनके मजबूत दृढ़ संकल्प को सही ढंग से नहीं समझ पाया है. हमें अब उन्हें ये बातें समझानी होंगी. इस बीच इजरायली पी एम ने दावा किया कि I D F के हमले अपने टारगेट को हासिल करने में सफल रहे हैं. इजरायल के पलटवार ने ईरान की जड़ें हिला दी है. ईरान के कई मिसाइल प्रोडक्शन साइट्स जलकर राख हो चुके हैं. ईरान अपनी हार को पचा नहीं पा रहा है. दुनिया के सामने अपनी असलियत को कबूल नहीं रहा है. इजरायली हमलों ने दिए जख्मों को दबा के बैठा है. Netanyahu ने दावा किया कि इजरायली हमले इतने जबरदस्त और ताबड़तोड़ थे कि ईरान का रडार और एयर डिफेंस सिस्टम भी बर्बाद हो गया. इससे ईरान बेहद कमजोर हो गया है. वह अब तक अपने नुकसान का आकलन तक नहीं कर पाया है. अब ईरान न तो हमला कर सकने की हालत में बचा है, न ही हमलों से बच सकता है. बावजूद इसके इजरायल को ईरान से सतर्क रहने की जरूरत है. Netanyahu ने अपने जवानों का हौसला बढ़ाते हुए कहा कि इजरायल ने एक साथ सात दुश्मनों से जंग लड़ी है, अब भी लड़ रहे हैं, लड़ते रहेंगे, लेकिन हार नहीं मानेंगे। Netanyahu ने कहा कि हमें दक्षिण में हमास, उत्तर में हिजबुल्लाह समेत इन आतंकी समूहों के आकाओं को भी खत्म कर दिया है। अब ये ईरान की कठपुतली बनने लायक भी नहीं बचे हैं। इजरायल पूरी दुनिया को बताना चाहता है कि उसके दुश्मन चाहे जितनी भी दूर क्यों ना हो, उसके पंजों से बच नहीं सकते। कोई ऐसी जगह नहीं है जहां हम जा नहीं सकते। बहरहाल दोनों ही देश अपने अपने दावों को सही ठहराने में लगे हैं, मगर इतना साफ है कि Middile East में जारी तूफान के फिलहाल थमने के आसार दूर दूर तक नहीं दिख रहे हैं।